का कि जीक्सितु सही में शिक्षामंद्री के रूप में बात सही पकरी तो फचरे लगतें मैंने टारीव के लिए रहे है अब ये रास्ते में आते हैं कोई बोल रहे दें कि टाई ये जीक्सितु आपका शिश़् है पने का शिश़् impressed me वो अपने वेवार से जरूर ये कल कहला सकता है कि हाँ ये लगता है ये ताई का शेष्य बदने लाए तो आप ने किया कि ऐसे व्यक्ति को महा सहज रूप से बुलाया नहीं तो कुछ कारेक्रम होता है तो वो उसी विशे पे अपनी बात करके चले जाते हैं और महामईन है अ प्रकासी लोगों से रूबरो करा रहे हो बहुत अच्छी बात आपने सुची ये भी आपकी बात स्वागत क्यों गेंट दम आपने उठाया है और मैं महाम जी हूं का आज यहां पर स्वागत करती हूँ कि आप इंदोर आये हैं आप मर्द्य प्रदेश आये हैं मर्द्य प ये बात हैं आप से पूरा मध्य प्रदेश सीख सकता है प्रणा हो और एक बाल कुलों कि थोड़ा सा कभी कुछ बात में बोल सकती हूँ क्योंकि हमेशा मैले तो आपको बड़े भाई माना ही है मगर उन्होंने हमेशा मुझे छोटे बहन मनके कई सारे सुझाओ दिये कई कभी बुशा भी करा होगा मुझ पर कि ऐसा क्योंकि हम ऐसा क्या इतने सालों साल का अनुद हो है इसलिए उन्होंने कहा जैसे बैठ जाओ तुम्हें बैठ नहीं है पंच पर उपस्तित में अब सब का नाम लेने की तुनसी मैया अवश्यक्ता नहीं है जैना सभी मेरे अप कि इंद् awak के लोग हम मेरा अभुव कता रही है इंदोर का विकास जब हम करने निकलते हैं तो हम पार्टी पॉलिटिक्स मन में नहीं रखते हम सोचते अपने चहर का विकास अपने शहर का भला करना ही है यह सुचते है और कई बार मेरा अनुभू है जितू बैया जो है किए अगर मेरी सरकार है, तो मैं सरकार के खिलाबoli में बोल सकती, मुझे, मुझे लगता था मुझे मि इसके लिए कुछ होना चाहिए, किसी नी ोगना चाहिए. मेरे इंगमार के लिए ये ज़रुरी है, तो मैं स्वाँ इनको बोलती हुँ, तुम करो कुछ, माव करना आज ये बोल रही है कि बैया कुछ करो जगा फिर मैं देख रूगी फिर मैं उपर तक बात करूँगी शुराथ से बात करूँगी सब करके करवा देगी मगर थोड़ा कुछ उठाव करो इस काम को और इन लोगने हमेशा मेरी बात मादी है क्योंकि इंदोर के भले के लिए था यहां का ये सुभाव है और इंदोर के लोगों का भी सुभाव है जैसे अभी का ताई सब की है तो ताई सब की इसलिए है कि आप सबने मुझे अपना माना है